नमस्कार दोस्तों, मैं Krishna Murti आप सभी का स्वागत करता हूं Learning Mirror यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, Statement of Account cum Holding का आपको मेल आया होगा SBI securities की तरफ से। इसमें जो है आपको DP मेंटेनेंस चार्ज कितना लग रहा है SBI securities में गाइड करने वाला हूं, तो देखते रहें, वो आपको हेल्प करेगा। यहाँ पे आपको एक पीडीएफ आया होगा, पीडीएफ को आप ओपन करें और अपना पैन नंबर कैपिटल लेटर में पुट करें पासवर्ड के रूप में, आपका ये पीडीएफ ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देख लें आपका स्टेटस जो है एक्टिव दिखा रहा है, मतलब अकाउंट जो है आपका एक्टिव है, आप ट्रांजेक्शन कर सकते हो। यहाँ पे आपको जो है DP मेंटेनेंस चार्ज कितना लग रहा है, फाइव हंड्रेड रुपीज़ है आपका और एटीन परसेंट GST है, आपको फाइव नाइन्टी रुपीज़ जो है पे करना पड़ेगा। अगर आपके पास फाइव नाइन्टी रुपीज़ आपके फंड्स में अवेलेबल नहीं है, फंड्स आपका जीरो है, तो ये आपका फाइव नाइन्टी रुपीज़ जो है निगेटिव हो जाएगा। और ध्यान रखना आपको SBI securities मेल करेगा कि आप फाइव नाइन्टी रुपीज़ जो है पे करो, नहीं तो आपका within five to seven working days जो है आपका जो भी डीमेट में होल्डिंग्स है उसको सेल करके ये जो प्राइस है आपका वो रिकवर करेगा। तो ये चीज़ ध्यान रख लेना, वो कर सकता है ऐसा। तो यहाँ पे जो भी आपका निगेटिव बैलेंस हो, जो भी आपका अकाउंट मेंटेनेंस चार्ज हो या फिर डीपी बैलेंस चार्ज हो, DP मेंटेनेंस चार्ज हो, वो आप पे करते रहें टाइम टू टाइम, कि आपको जो है दिक्कत ना हो कि आपका ब्रोकर जो है आपसे बिना पूछे जो है आपके होल्डिंग्स को सेल कर देगा। वो ऑथराइज है अपने चार्जेस को रिकवर करने के लिए। यहाँ पे आपको दूसरा मेल आया होगा SBI securities, capital securities, DP bills जो है डिपॉजिटरी बिल्स का जो है आपको मैसेज आया होगा। तो यहाँ पे आप देख लो GST DP बिल्स जो है फेब 2023 का जो है आपको आया हुआ है। सेम इसको ओपन करना है और पैन नंबर कैपिटल लेटर में पुट करना है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए जो आपका बिल है वो है आपका other services auxiliary to financial services, ये आपका एच एस एन कोड है आपका। यहाँ पे जो आपका टैक्सेबल वैल्यू फाइव हंड्रेड रुपीज़ का है और आपको GST जो है एटीन परसेंट के हिसाब से नाइन्टी रुपीज़ लिया गया है, तो फाइव नाइन्टी रुपीज़ जो है आपका वो आपको पे करना पड़ेगा। कंपनी पैन और कंपनी का सी I N number आपको ये रहा। सिंपल है, फाइव नाइन्टी रुपीज़ जो है आपको ईयरली चार्ज पे करना पड़ेगा। आपको DP maintenance charge SBI securities में फाइव हंड्रेड रुपीज़ चार्ज है, प्लस नाइन्टी रुपीज़ GST है। ये चीज़ ध्यान रखना, फंड्स में पैसे मेंटेन रखना, नहीं तो माइनस दिखाएगा, यही सब चार्ज माइनस दिखाता है आपको। और अगर मान लो आप पे नहीं करते हो तो आपको मैसेज आता रहेगा कि आपका जो सिक्योरिटीज है वो सेल कर दिया जाएगा। तो आप कोशिश करना जब भी आपको माइनस दिखाए फंड्स तो आप फंड ऐड कर देना, वो माइनस जो है सेटअप हो जाएगा आपका और वो क्लोज हो जाएगा। सिंपल। दोस्तों मैं आशा करता हूँ वीडियो जो है आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।